हेलो दोस्तों, मैं हूं Raju Halwai. आज मैं बताने जा रहा हूं दस गलतियों के साथ, दस मिस्टेक के साथ कि आपका भटूरा बिल्कुल नहीं फूलता है। कहाँ गलती करते कि आपका भटूरा नहीं फूलता है, ये सारा गलती आप जान जाएंगे तो आपका भटूरा बिल्कुल आपका भटूरा परफेक्ट बनेगा। चलिए आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि मैदा गूंदने वक्त क्या गलती होता है कि आपका भटूरा नहीं फूलता है। लगभग हाफ के जी मैदा है, आप देख सकते हैं। इसको हम एक बाउल में ले लिए हैं। इसको इस तरह से हॉल कर ले। थोड़ा सा मीठा सोडा डालना है, हल्का मीठा सोडा, ज़्यादा नहीं। ज़्यादा डालने से भी क्या होता है कि भटूरा आप डालेंगे तो लाल हो जाएगा, फूलेगा नहीं, सीझेगा नहीं, भटूरा लाल हो जाएगा। तो पहला गलती। दूसरा गलती, चीनी बिल्कुल हल्का डालना है। और चीनी ज़रूरी है, ये भी एक भटूरा का भूमिका है। आप चीनी नहीं डालिएगा तो आपका भटूरा बिल्कुल नहीं फूलेगा। इसमें थोड़ा सा चीनी डालना जी ज़रूरी है। स्वाद अनुसार नमक डालें। दही भी डाल सकते हैं, दही ना हो तो नहीं भी डाल सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा दही डाल रहे हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि दही डालें ही तो ही भटूरा बनेगा। थोड़ा सा तेल डालना ज़रूरी है, बहुत ही ज़रूरी है। बिना तेल का आपका भटूरा परफेक्ट नहीं बनेगा। थोड़ा सा मोम डालना ही है ज़रूरी, हल्का मोम डालना है। इस कारण से भी आप मोम नहीं डालते तो भटूरा आपका नहीं फूलता है। आप इसको हम गूंदेंगे, इस तरह से मिला लिए। पानी हल्का डालना है, एक बार सारा पानी नहीं डालना है। और इस बात को भी ध्यान देना है कि मैदा को चिमर नहीं करना है। अक्सर आप क्या करते हैं, क्या मैदा को इस तरह से गूंदते हैं कि चिमरापन हो जाता है। हल्के हाथ से गूंदना है और हल्का पानी डालना है, एक बार सारा पानी नहीं डालना है कि गीला हो जाए मैदा। इस तरह से आपको बीच बीच में बॉल है, छोटा बर्तन है तो बॉल है तो इस तरह से घुमा के भी गूंद सकते हैं, आसानी से गूंदा जाए। और परफेक्ट मैदा गूंदना है, ये नहीं कि चिम्मर कर देना है कि मैदा आपको फूलन बेले बड़ा तो हो जाए छोटा। हमारा जो पांच सीक्रेट वाला भटूरा आप लोगों ने बहुत देखे हैं और बहुत प्यार दिए, बहुत आशीर्वाद दिए। इस कारण से हम पांच मिस्टेक का भटूरा बना रहे हैं। गलती बता रहे क्या किस कारण से आपका भटूरा नहीं फूलता है, और इसके लिए बहुत बहुत thank you, बहुत बहुत धन्यवाद। अगला गलती आप लोग क्या करते हैं, इस तरह से गूंद लेते हैं, अब धर देते हैं कि आपका मैदा परफेक्ट हो गया। एक भी एक अहम चीज़ है कि इसमें आपको गूंदने के बाद इसको रखना नहीं है, इसको पटकना ज़रूरी है। इससे क्या होता है, कहीं भी जो रूखापन होता है, सूखा होता है, उससे आपका पूरा बिल्कुल मिल जाता है। इस तरह से आप पाँच छः बार पटक लें, ये ज़रूरी है। हम इसको पटकने से क्या होता है, सारा एक समान जो पानी का अंश होता है एक समान हो जाता है और बिल्कुल परफेक्ट मैदा आपका गूंदा जाता है। ये गलती तो बिल्कुल नहीं करें, इसको पटक लें तभी मैदा को छोड़ें। अब मैदा हो चुका है, अब हम इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे। पहली बार तो आपको मैदा को खुला नहीं छोड़ना है, इस तरह से गूंद के रख देते हैं। इससे क्या होता है, पपड़ी पड़ता है, सूख जाता है, ऊपर का परत सूख जाता है, मैदा भटूरा आपका नहीं फूलता है। कपड़ा ले लें, साफ कपड़ा, इसको भिंजा के ढकना, सूखा कपड़ा से इस तरह से नहीं ढकना, इसको गीला करना ज़रूरी है। इसको हम देख सकते हैं भिंजा चुके हैं। अब बिल्कुल गार लेना है, पूरा चपचपा हुई ना गार रखना है कपड़ा, बिल्कुल गार के भिंजा के गार के इस तरह से ढक दें दस से मिनट के लिए, दस से पंद्रह मिनट के लिए।
देख सकते हैं 10 से 15 मिनट हो चुका है, हमारा मैदा पूरा बिल्कुल तरह से सॉफ्ट हो चुका है। देख सकते हैं इस तरह से फूल चुका है। अब कपड़ा को हम हटा देंगे। अब करना क्या है, सबसे पहले एक ट्रे ले लें। ट्रे में हल्का तेल लगा लें। तेल लगाना ज़रूरी है, और तेल नहीं लगाएंगे तो होगा क्या, आपका मैदा सूख जाएगा और नीचे पकड़ लेगा, चिपक जाएगा। ये भी एक गलती है, इसको तेल लगाना ज़रूरी है ट्रे में। छोटा छोटा ही गलती से भटूरा ख़राब हो जाता है और आपका मन उदास हो जाता है। इस कारण से आप तेल लगा लें, इस तरह से तेल लगा के रख लें। और भटूरा का गोली किस तरह से काटना है, देखिए तैयार हो चुका है। इस तरह से लें, हाथ में तेल लगा के हल्का से इस तरह से गोली बनाना है। ये नहीं कि आप लंबा कर लिए रोटी की तरह इसको फोड़ के और काट रहे हैं, इस तरह से नहीं करना है। इस तरह से करके आपको सारा गोली एक समान करना है। इस तरह से काट के रखना है बिल्कुल। इस तरह से सारा गोली बना ले, या आप पेड़ा बोलते पेड़ा बना ले। इसी तरह से सारा काट के इस तरह से रखना है। नीचे का पर्द और ऊपर का पर्द बिल्कुल चिकना होना चाहिए, फटरा फटरा नहीं होना चाहिए। इस तरह से सारा काट लें। ये भी एक मिस्टेक है। आप क्या करते हैं, इस तरह से रख देते हैं, आप काट के आप बेल के बना लेते तो बिल्कुल बिल्कुल नहीं बनेगा भटूरा अच्छा। व्हाट्सएप ग्रुप में जब हमारा वीडियो आएगा, एक इसी तरह से आपको बारीक बारीक चीज़ गलतियाँ बताएंगे, बारीक बारीक जो आपको बिल्कुल परफेक्ट बनाने के लिए सारा रेसिपी आपको सिखा देगा, माहिर बना देगा। तो व्हाट्सएप ग्रुप ज़रूर ज्वाइन करें। आपका गोली इस तरह से काट के रेडी कर लिया, और इसी तरह से नहीं छोड़ना है कि आप वह गोली काट लिया आप बना लेते हैं। इसमें भी एक मिस्टेक है, इसको काटने के बाद इसमें हल्के हाथ से तेल लगा लें, ऊपर सूखना नहीं चाहिए बिल्कुल। और काटने के बाद तुरंत ही नहीं बनाना है, तुरंत बनाइएगा तो आप बेलिएगा बड़ा हो जाएगा, छोटा सूख के छोटा हो जाएगा। ये भी एक मिस्टेक है। और आपको करना क्या है, गोली काटने के बाद तेल लगा लेना है। तेल लगाने के बाद एक साफ़ कपड़े से, भिंजा हुआ कपड़ा से, जिस तरह से हम मैदा गूंथते वक्त बताया, इसी को ढक देना इस तरह से। ढकने के बाद 10 से 5 मिनट, 10 से 5 मिनट को ढक के ज़रूर छोड़ दें। तुरंत काट के तुरंत ही नहीं बनाना है। जब तक हमारा मैदा फूल रहा है हम तेल को चढ़ा लेते हैं, और तेल को गर्म करना है। तेल को भी गर्म करना इम्पोर्टेंट चीज़ है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको एक बात बताना चाहते हैं। हम आपके लिए ले आए 21 दिन का कुकिंग चैलेंज, जो आप स्ट्रीट फूड बनाने में तो माहिर बन जाइएगा। आगे का डिटेल मेरा बेटा बताएगा।
21 डेज चैलेंज। ये चैलेंज सिर्फ उन लोगों के लिए है जो हर तरह की स्ट्रीट फूड बनाने में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं, इसलिए इस चैलेंज का नाम स्ट्रीट फूड मास्टर्स चैलेंज रखा गया है। ये 21 डेज का चैलेंज आपको स्ट्रीट फूड बनाने में एक्सपर्ट बना देगा। तो अगर आप भी स्ट्रीट फूड बनाने में एक्सपर्ट बनना चाहते हैं तो अभी ज्वाइन कीजिए हमारा व्हाट्सएप ग्रुप। इस ग्रुप को ज्वाइन करने का फीस सिर्फ नाइन रुपीज़ है। हमने जानबूझकर इसे फ्री नहीं रखा क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि ग्रुप में वही लोग आए जो सच में सीखना चाहते हैं। बहुत कुछ मिलने वाला है, स्पेशल वीडियो, टेस्ट, क्विजेस और एक बहुत ही खास सरप्राइज। तो वेट किस बात का, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अभी ज्वाइन कीजिए।
ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन करें। चलिए मिलते हैं 21 दिन के चैनल में। बेलेंगे एक इसमें तेल लगा लें, बेलन में भी तेल लगा लें। तेल लगाना ज़रूरी है, आपका मैदा पकड़े नहीं, जो जो बेलन में भी और जिस पे बेल रहे हैं उस पर पकड़े नहीं। अब लोई को ले इस तरह से चाँप लें और इसको बेलना है। इस तरह से हल्के हाथ से बेलें। और पहला गलती क्या होता है कि आप बेले, अब भटूरा आपका सुखर गया। इससे आपका क्या हुआ कि आपका मैदा बिल्कुल नहीं फूला है। इसको फूल थोड़ा सा और फुलाना है, ये भी एक गलती है। इस तरह से बेल लें। बेलने के बाद आपका भटूरा में छेद नहीं होना चाहिए, ये भी मिस्टेक है। यदि आपका भटूरा में छेद हो जाएगा तो बिल्कुल नहीं फूलेगा, बीच में छेद हो जाएगा तो फूलेगा नहीं बिल्कुल। और तेल बिल्कुल धुआं होना चाहिए, पूरा हिट तेल होना चाहिए, धुआं निकलना चाहिए, आपका भटूरा बिल्कुल फूलेगा, बिल्कुल पचकेगा नहीं। देख सकते हैं धुआं आ रहा है। इस तरह से आपको दाब के इस तरह से पलट लेना है, बिल्कुल भटूरा गेंद की तरह फूलेगा, गुब्बारा की तरह। देख सकते हैं इस तरह से, कोई गलती नहीं, बिल्कुल परफेक्ट फूलेगा भटूरा। और इस तरह से तेल चढ़ाना है। इसी तरह से बारी बारी करके सारा भटूरा बना ले। और धुआं निकलना चाहिए, थोड़ा सा भी धुआं नहीं निकलेगा। देख सकते हैं मेरा इस तरफ से नहीं फूला है, थोड़ा तेल और गर्म होना चाहिए। बिल्कुल हिट ताव रहेगा तो आपका पूरा भटूरा फूलेगा। देख सकते हैं तेल का धुआं आ रहा है। और अक्सर दूसरा मिस्टेक क्या होता है, आप लोग क्या करते हैं मिस्टेक पूरे की तरह डाल देते हैं, फूलेगा तब आप डालेंगे। इस तरह से डालना है, जैसे भटूरा डाले इसको डाल के इस तरह से पलट लेना है। पलट के तेल चढ़ाना है इस तरह से, बिल्कुल बिल्कुल एकदम तेल चढ़ाना है। ये ना करे कि तेल ना चढ़ाए तो आपका भटूरा बिल्कुल नहीं फूलेगा। तेल चढ़ाना ज़रूरी है। और अच्छे तरह से आपका कोई सवाल हो तो कमेंट करें, दोस्तों में शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद।